सरकार ले कोरोनाका कारण संकत्मा परेका परेटन श्वेत्र का लागी सहस्त था सहुलियत करजा उपलब्द करावनी भाय को सा आज मौद्रिक निदेज सार्वजने गर्दै राष्ट्रवईंग का गवर्नर महाप्रशाद अधिकारीले परेटन बेवसाय संग संबन्दित हवाई सेवा होटल रेस्टुरेंट लगायत का उद्योग बेवसाय लाई सहुलियत करजा को बेवस्ता मिलाईने बतावनु भाय त्यस्ते शिक्ष्या परेटन लगायत का कोरोना का कारण प्रभावीत भायका शेत्र को करजा भुखतानी को मैद थाप करीने बतावनु भाय यस ताइशो शेत्र का असार मसांत सम्म मैत कायम भय का करजालाई पूश मसांत सम्म बढ़ावने ब्यवस्ता गरीने मोद्रिक नितीमा उल्लेक्षा यस तै कोरोना बात अती जो खिम मा परिका पेशा बेवसाय संग सम्मंधित करजा तिर्नुपन मैत और को वर्षको असार मसांत सम्मसार न बेवस्ता मिलाईने नितीमा उल्लेक्षा यस बीज अनुसार बोईंक का गोवर्नर महाप्रसाद अधिकारीले कोरोना खाकारन अर्थ तंत्रमा परेको प्रभाबलाई नितीमा गर्ने लक्षा का साथ निती केंद्रेद करियेको बतावनुखाया आरेक्रम अरुबाट थप वित्तिय साधन परिचालन भाई आर्थिक गति विदी विश्तार होने देखियेको छा आर्थिक क्रियाकला विश्तार भाई संगयी मुद्रा इस्पिती में चाप पर्न सकने बैतापनी आंतरीक उत्पादन अविविर्यदी तथा आपुर्थि विवस्ताको शुद्रीरिकरन मार्पत मुल्ले इस्थाइक्टु कायम रहने अनुमान छ आर्थिक क्रियाकला विश्तार भाई गति लिये संगयी आयात बढ़ने देखिन चा निर्यात था विब्रेशन आप्रभा गता आर्थिक वर्ष के आरारीमा रहने देखिये तापनी सरकार को बईदेशी ग्रिंट सहग परी चालन बढ़ने अनुमान का आधार मा बाईये छ आर्थिक वर्ष चालो आर्थिक वर्ष मा साथ प्रतिशत को आर्थिक व्रिदी हांसिल करने लक्ष राखे कोछा शोही लक्ष लाई पुरा गर्ना नितिमा केही विशया समावेश गरिये कोछा करोना का कारण अर्थ तंत्रमा परिको प्रभाव नियून गर्ने लक्ष का साथ क्रिसी उर्जा तथा साना तथा मज्योला उद्योक मा लगानी करने गरी नितिमा विशयच जोड़ दिये कोछा